Welcome to Online Exam Warriors.
नमस्कार दोस्तों, online exam warriors के यूट्यूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, एक आज नया सीरीज शुरू किए हैं जिसमें Lucent objective शुरू किए हैं। उसमें भी history से शुरू किए हैं और history में मॉडर्न history से शुरू किए हैं। मॉडर्न history से इसीलिए शुरू किए हैं क्योंकि बिहार दरोगा का mains का एग्जाम होने वाला है। जो भी स्टूडेंट mains में बैठने वाले हैं उनको ध्यान में रखकर फोकस करके यह शुरू किया गया है, क्योंकि history में ज़्यादातर क्वेश्चन मॉडर्न history से ही पूछे जाते हैं और उसके बाद जो नंबर आता है मध्यकालीन से, उससे भी कुछ कुछ मुछ क्वेश्चन पूछे जाते हैं और सबसे कम क्वेश्चन प्राचीन इतिहास से पूछे जाते हैं। इसीलिए मॉडर्न history को पहले शुरू किए हैं। मतलब ये नहीं मत सोचेगा कि मॉडर्न history से ही, मॉडर्न history ख़त्म होने के बाद आपको मध्यकालीन और उसके बाद प्राचीन इतिहास का भी कराया जाएगा। तो मॉडर्न history में आज जो शुरू किया वो चैप्टर है ब्रिटिश सत्ता का विस्तार, जिसमें बंगाल, मैसूर, पंजाब आदि के संदर्भ में है। तो दोस्तों, इसमें ज़्यादा क्वेश्चन है, पौने दो सौ के लगभग क्वेश्चन है। एक वीडियो में संभव नहीं है, बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता है, आप लोगों को भी बोर फील लगने लगता है, ज़्यादा लंबा क्वेश्चन हो जाता है तो। तो इसीलिए इसको दो पार्ट में बनाएंगे, पार्ट वन और पार्ट टू। तो पार्ट वन आज है, इसमें एट्टी प्लस क्वेश्चन लेंगे और फिर जो बच जाएगा अगले पार्ट में होगा। तो चलिए ज़्यादा बात नहीं करेंगे और देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन है, तो देखते हैं सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। तो प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन, द्वैध शासन सत्रह सौ पैंसठ, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ और बंगाल का अकाल। बंगाल में जो अकाल पड़ा था वो सत्रह सौ सत्तर में हुआ था। तो उस समय जो ब्रिटिश राजा थे, यानी तत्कालीन गवर्नर जिसे कहते हैं, वो किस समय कौन थे? तो प्लासी के युद्ध समय सत्रह सौ सत्तावन में रोजर ड्रेक थे। द्वैध शासन सत्रह सौ पैंसठ के समय रॉबर्ट क्लाइव थे। बक्सर के युद्ध के समय वेंसीटार्ट थे और बंगाल अकाल सत्रह सौ सत्तर में कर्टियर साहब थे। तो जी इसको मिलाइए तो आपका आंसर आ जाता है option number A. Next question है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, प्लासी की लड़ाई सत्रह सौ सत्तावन में अंग्रेजी सेना के नेतृत्व में किसने किया था? तो सत्रह सौ सत्तावन में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व जो किए थे वह option number A Robert Clive है। अगला क्वेश्चन है, बक्सर के युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में अंग्रेजी सेना का नेतृत्व करने वाला कौन था? तो बक्सर के युद्ध समय अंग्रेजी सेना का जो नेतृत्व किया थे वह थे हेक्टर मुनरो। अगला क्वेश्चन है, बंगाल का द्वैध शासन कब से कब तक चला था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, द्वैध शासन सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ बहत्तर तक चला था और बहत्तर में आकर के गवर्नर बने थे वारेन हेस्टिंग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का पांचवा क्वेश्चन, वो है वर्ष सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में लॉर्ड वेलेजली द्वारा प्रस्तावित सहायक संधि को स्वीकार करने वाला सबसे पहला भारतीय शासक कौन था? तो सबसे पहला भारतीय शासक थे वह थे हैदराबाद के निजाम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का गवर्नर जनरल व वाइसराय कौन था? तो भारत का प्रथम गवर्नर जनरल और वाइसराय ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, लॉर्ड कैनिंग। अगला क्वेश्चन है, तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध को रोकने के लिए टीपू सुल्तान ने अंग्रेजी के साथ कौन सी संधि की थी? तो तीसरे मैं आंग्ल मैसूर युद्ध में जो संधि किए थे ऑप्शन नंबर बी श्रीरंगपट्टनम की संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज हड़प नीति या जिसे जब्ती सिद्धांत डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स किसके द्वारा लागू किया गया था? तो यह किया गया था ऑप्शन नंबर डी डलहौजी के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने फारसी में जफरनामा लिखा था? तो जफरनामा लिखने वाले कौन से फारसी गुरु थे? तो इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, गुरु गोविंद सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में डाक व्यवस्था शुरू करने वाला ब्रिटिश गवर्नर जनरल कौन था? तो डाक व्यवस्था शुरू करने वाले British governor option number A Lord Dalhousie. किस सिख गुरु ने गुरु नानक की जीवनी लिखी थी? तो यह लिखी थी, इसका ऑप्शन नंबर डी होगा। तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि हमारी अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत समय लगता है, आपके लिए आपका भाई इतना करते हैं, आप बस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, आपको बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा बात नहीं करेंगे। अगर आपको किसी प्रकार का प्रॉब्लम होता है वीडियो में तो आप वीडियो को पॉज करके पहले प्रॉब्लम सॉल्व कर ले, उसके बाद फिर से स्टार्ट अगला देखें। अगर नया किसी भी वीडियो पाना चाहते हैं कोई बुक का, तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कीजिए कौन सी बुक का वीडियो आप पाना चाहते हैं, तो हम उस पर बनाने का कोशिश प्रयास करेंगे। तो चलिए देखते हैं, बात नहीं ज़्यादा करेंगे, वीडियो लंबा हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन है, सिख के सैन्य संप्रदाय खालसा पंथ का प्रवर्तन किसने किया? तो खालसा पंथ का खालसा पंथ का प्रवर्तन किसने किया? तो इसका आंसर होगा option number C Govind Singh ने। सत्रह सौ सत्तावन में सिराजुद्दौला किसके द्वारा पराजित किया गया था? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी क्लाइव के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस किस ने लॉर्ड वेलेजली के सहायक संधि पर हस्ताक्षर किए थे? तो किस किस ने किए थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देख लीजिए अब कौन कौन आता है ऑप्शन नंबर डी में। तो ऑप्शन नंबर डी में आपको मिल जाएंगे एक, दो और तीन। तो एक में हैदराबाद के निजाम, दो में अवध के नवाब और तीन में मैसूर के राजा। दोस्तों थोड़ा फास्ट में करते हैं क्योंकि वीडियो लंबा हो जाएगा, आपको कठिनाई होता है तो थोड़ा पॉज करके कहीं रुक करके पहले समझ लीजिएगा, क्योंकि इतना स्लो में करने से वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो चलिए अगला वीडियो, निम्नलिखित में से सिख गुरुओं का सही कालक्रम बताइए। सिख गुरु जो थे उनका कालक्रम किस प्रकार से थे? तो इसका ऑप्शन हो जाएगा option number D, Amardas, Ramdas, Arjun Dev और तेग बहादुर। अगला क्वेश्चन है, सुगौली की संधि 1816 ईस्वी में किनके बीच संपन्न हुई थी? तो यह हुई थी option number A, East India Company और नेपाल के बीच सुगौली की संधि हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान की मृत्यु सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में कहाँ पर हुई थी? तो यह कहाँ पर हुई थी? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, श्रीरंगपट्टनम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हड़प नीति डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स के अंतर्गत कौन से भारतीय राज्य कब्जे में किए गए थे? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, झांसी, नागपुर और वह सतारा को। किसको? तो झांसी, नागपुर और सतारा को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठगी प्रथा के उन्मूलन से संदर्भ गवर्नर जनरल थे। ठगी प्रथा के समय के संबंध में गवर्नर जनरल उस समय कौन थे? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बैंटी बैटिंग। अगला क्वेश्चन है, बोडियार डॉट डॉट के शासक थे। तो बोडियार कहाँ के शासक थे? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मैसूर रियासत के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान की राजधानी कहाँ पर थी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर ए, श्रीरंगपट्टनम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लाइव को बंगाल का गवर्नर बनाया गया, तो कब बनाया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्लाइव को बंगाल का गवर्नर कब बनाया गया? सत्रह सौ अंठावन ईस्वी में। भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था, तो भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? इसका आंसर होगा option number C, William Bentinck. अगला क्वेश्चन है, द्वैत शासन नीति को किसने समाप्त किया? तो द्वैत शासन नीति को किसने समाप्त किया? Option number C, Warren Hasting, जो सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में कार्यकाल शुरू किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध किसने किया था? तो अंग्रेजों का सर्वाधिक विरोध करने वाले शासक थे ऑप्शन नंबर डी, मराठों ने। सबसे ज़्यादा विरोध किया था मराठा ने। अगला क्वेश्चन है, प्लासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में अत्यधिक ऐतिहासिक महत्व का था, क्योंकि यह क्यों ऐतिहासिक महत्व का था यही पूछ रहा है। तो 26 का आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
इसने बंगाल में ब्रिटिश वर्चस्व के लिए मार्ग प्रशस्त किया और उसके बाद संपूर्ण भारत पर ब्रिटिश नियंत्रण के लिए रास्ता खुल गया। तो ऑप्शन नंबर इसका बी राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश सरकार भारतीयों को आधुनिक शिक्षा देनी चाहती थी, इसमें उनका उद्देश्य क्या था? तो इसमें उनका उद्देश्य था ऑप्शन नंबर ए, भारत में अपनी राजनीतिक सत्ता को नींव सुदृढ़ करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशासनिक व्यवस्था, प्रशासनिक अव्यवस्था यानी कुशासन के आधार पर डलहौजी ने किस राज्य को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अवध को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदि ग्रंथ किसने संकलित किया था? तो आदि ग्रंथ संकलित करने वाले थे option number C, Guru Arjan Dev ने। अगला क्वेश्चन है, भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव किसने पड़ी? तो आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव जो रखी थी, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, 1835 में मैकाले के मिनट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित का सही कालानु, कालानुक्रम क्या होगा? जो शासक दिए गए उसका कालक्रम क्या है सही क-, तो इसका इकतीस का आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी। पहले आपको एक रॉबर्ट क्लाइव, वेंसीटार्ट, उसके बाद कार्टियर और उसके बाद आएगा वारेन हेस्टिंग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की सफलता का राज था। तो इसमें सफलता का राज क्या था? इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त तीनों। उपयुक्त तीनों में ए में है भारत में राष्ट्रीय भावना की कमी, कंपनी की सेना को पश्चिमी प्रशिक्षण मिला था तथा उन, उनके पास आधुनिक हथियार थे। और सी में है भारतीय सैनिकों में राष्ट्रीय भावना का अभाव था। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त तीनों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में निम्न वायसरायों में से किसके काल में Indian penal code, civil procedure code और क्रिमिनल प्रोसीजर कोड पारित किए गए थे? तो इसका आंसर होगा option number C, Lord Canning के समय में। निम्नलिखित में से ब्रिटिश सरकार का वह गवर्नर जनरल कौन था जिसने भारत में डाक टिकट शुरू किए थे? तो भारत में डाक टिकट शुरू करने वाले ब्रिटिश शासक जो गवर्नर थे, इसका आंसर होगा option number A, Lord Dalhousie. Next question है, सती प्रथा का अंत करने तथा ठगी को समाप्त करने का श्रेय किसको जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर बी, लॉर्ड विलियम बेंटिक। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अवध के स्वायत्त राज का संस्थापक कौन थे? तो अवध का संस्थापक जो थे उसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी आपको सादत खां, जिसे बुरहान उल मुल्क के नाम से भी जानते हैं। दोस्तों इसे उसका उपनाम भी नाम याद रखिएगा, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम में आपको बिहार दरोगा के पीटी जो एग्जाम हुए थे उसमें यह क्वेश्चन पूछा गया था फर्स्ट शिफ्ट में। सादत खां और बुरहान उल मुल्क इसका जो उपनाम थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने मीर कासिम तथा शुजाउद्दौला के साथ मिलकर अंग्रेजी ईस्ट इंडिया पर युद्ध घोषित किया और वे बाद में बक्सर के युद्ध में अंग्रेजी बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों से पराजित हुए? तो इसका आंसर आपको हो जाएगा सैंतीस का डी, शाह आलम द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईस्ट इंडिया कंपनी और बंगाल के नवाब के बीच जब प्लासी का युद्ध हुआ उस समय मुगल सम्राट कौन था? तो अड़तीस का आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अजुद्दीन अजुजु अजीजुद्दीन आलमगीर द्वितीय। इसका आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, ईस्ट इंडिया कंपनी के नेतृत्व में रॉबर्ट क्लाइव का उत्तराधिकारी निम्न में लिखित में से कौन था? तो उनचालीस का आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो हेस्टिंग है। अगला क्वेश्चन है, नवाब सिराजुद्दौला एवं ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच संघर्ष का प्रमुख कारण था। तो 40 का आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अंग्रेजों ने व्यापार छूटों का दुरुपयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका इकतालीस नंबर, प्लासी के युद्ध में केवल कुछ सरदारों ने सिराजुद्दौला का साथ दिया, वे सरदार निम्नलिखित में से कौन-कौन थे? वह सरदार कौन था जो सिराजुद्दौला को साथ दिए थे? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जिसमें आपको एक मोहनलाल और चार में है मीर मदान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काल कोठरी ब्लैक होल की घटना जिसमें 146 में से 123 लोग एक छोटी कोठरी में बंद कर दिए जाने के कारण मर गए थे, कहाँ घटी थी ये? तो इसका आंसर होगा option number D, Calcutta. Next question है, प्लासी के युद्ध के बाद भारत के लिए शाश्वत दुख की काली रात का आरंभ हुआ, यह किस बंग, बंगला कवि का कथन है? तो यह किसका कथन है? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नवीन चंद्र सेन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस इतिहासकार ने सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी से सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी तक कंपनी के राज को द्वैध शासन के काल को डाकुओं का राज की संज्ञा दी? तो यह किस इतिहासकार का है? तो चौवालीस का आंसर हो जाएगा option number B, K M Panikkar. Next question है, सुरक्षा प्रकोष्ठ नीति रिंग फेंस पॉलिसी संबंधित है? तो 45 का आंसर हो जाएगा option number A, Warren Hastings से। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ के बाद रॉबर्ट क्लाइव ने मुर्शिदाबाद का उपदीवान किसे बनाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा छियालीस का option number A, Muhammad Raza Khan को। इलाहाबाद का संधि के बाद मुर्शिदाबाद का उप दीवान किसको बनाया था? मोहम्मद रजा खान को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस भारतीय को रॉबर्ट क्लाइव ने बिहार का नायब दीवान नियुक्त किया था? तो सैंतालीस का जो आंसर हो जाएगा आपको ऑप्शन नंबर डी, राजा सिताब राय को, option number D. Next question है, रंजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था, तो वह कहाँ से किया था? तो अड़तालीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कैप्ट रंजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा option number A Shah Shuja से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश जनरल जिसने हैदर अली को पोर्टोनोवा के युद्ध में हराया था, तो उनचास का आंसर हो जाएगा option number B, sir Eyre Coote. Next question है, महाराजा रंजीत सिंह के उत्तराधिकारी थे, तो महाराजा रंजीत सिंह के उत्तराधिकारी कौन थे? तो पचास का answer option number B, Kharak Singh. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? यानी कि यह सुमेलित में तीन सही होगा और एक गलत होगा। तो इक्यावन का आपको आंसर है option number C, Lord Hastings द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध, यह गलत है और सब सही है। लॉर्ड कॉर्नवालिस अस्थायी बंदोबस्त सही है। लॉर्ड वेलेजली सहायक संधि प्रणाली सही है। लॉर्ड बेंटिंक यह अठारह सौ उनतीस का सत्रहवां रेगुलेटिंग एक्ट, यह भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता धन एवं आशीर्वाद से की थी? तो बावन का आंसर हो जाएगा आपको option number C, Guru Arjan Dev ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिसने अंग्रेजों को भारत में प्रभुत्व को स्थापित कर दिया था। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक निर्णायक युद्ध जिसने अंग्रेजों के भारत में प्रभुत्व को स्थापित कर दिया था, तो यह किया था तिरपन का आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बक्सर का युद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक नवंबर अठारह को महारानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र इलाहाबाद में पढ़कर सुनाया था? तो इसका आंसर हो जाएगा option number B Lord Canning ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रंजीत सिंह किस मिसल से संबंधित है? तो यह जो संबंधित है Sukerchakia mission, option number A. Next question है, तथाकथित कुशासन के आधार पर किस गवर्नर जनरल ने मैसूर राज्य के प्रशासन को ले लिया था? तो किसने ले लिया था? तो इसका छप्पन का जो आंसर हो जाएगा option number C Lord William Bentinck ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित की? तो किसने किया? संतावन का answer option number D Mir Qasim ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसकी समाधि के कारण नंदेर गुरुद्वारा नंदेर गुरुद्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता है? तो अंठावन का जो आंसर हो जाएगा option number D Guru Gobind Singh. Next question है, बक्सर के युद्ध सत्रह सौ चौंसठ के समय दिल्ली का शासक कौन था? तो उनसठ का आंसर होगा option number D Shah Alam द्वितीय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान अंग्रेजों के साथ युद्ध में कब मारे गए थे? तो साठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में ब्लैक होल दुर्घटना घटित हुई थी? तो इकसठ का जो आंसर होगा option number C Sirajuddaula. Next question है, सिखों के अंतिम गुरु कौन थे? तो बासठ का जो आंसर होगा option number B Guru Gobind Singh. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सा युद्ध था जिसने भारत में ब्रिटिश प्रभुत्व का आरंभ किया? तो जो तिरसठ का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए प्लासी का युद्ध। प्लासी के युद्ध में ब्रिटिश प्रभुत्व का प्रारंभ हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौसठ, डिंडीगुल नाम है। तो चौसठ का जो आंसर होगा option number B Dindigul Tamil Nadu में एक नगर का नाम है। डिंडीगुल क्या है? तो तमिलनाडु का एक नगर का नाम है। बंगाल के किस गवर्नर के समय में सरकारी खजाना मुर्शिदाबाद से कलकत्ता स्थानांतरित किया गया? तो यह किसके समय किया गया था? तो पैंसठ का आंसर आपको हो जाएगा option number D Warren Hasting. Next question है, किस अधिनियम के तहत वारेन हेस्टिंग बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल बनाए गए? तो छियासठ का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आपको डेली आपको डेली बेसिस पर आपको ये वीडियो मिल जाए। आपको यह चैप्टर बाय चैप्टर कराया जाएगा, यह फर्स्ट पार्ट होगा।
किसके समय में कलकत्ता में प्रथम न्यायालय की स्थापना की गई थी? तो सड़सठ का जो आंसर होगा option number D, Warren Hasting. Bengal के किस गवर्नर जनरल के काल में पिट्स इंडिया एक्ट जो सत्रह सौ चौरासी में पारित किया गया था, यह क्यों पारित किया गया था? तो सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट को कुछ कमी रह गए थे उनको दूर करने के लिए। तो अड़सठ का जो आंसर हो जाएगा option number A, Warren Hasting. Next question है, निम्नलिखित में से कौन से युग्म सही सुमेलित हैं, यानी सही सुमेल हैं? तो सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनासी प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, सत्रह सौ नब्बे से सत्रह सौ बिरानवे तृतीय मैसूर युद्ध, अठारह सौ चौबीस से छब्बीस प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध और अठारह सौ पैंतालीस से छियालीस द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध। तो इसका उनहत्तर का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, दो और तीन, यानी सत्रह सौ नब्बे बिरानवे में तृतीय मैसूर युद्ध हुआ था और तीन में सत्रह सौ चौ, अठारह सौ चौबीस छब्बीस में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन सत्तर क्वेश्चन है, सिख गुरुओं से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, तो इसका आंसर जो सत्तर का हो जाएगा आपको option number B, option number B, जिसमें दो और तीन सही हैं। गुरु अर्जुन देव सिख के गुरु गुरु रामदास के पश्चात बने, सही है। और तीसरा, गुरु अंगद अंगदेव ने सिखों को उनकी अपनी लिपि गुरुमुखी दी, यह भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में ब्रिटिश शासन के दौरान निम्नलिखित राजसी राज्यों यानी प्रिंसली स्टेट्स पर विचार कीजिए। तो इसका आंसर क्या होगा? इकहत्तर का, इकहत्तर का आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तीन दो एक। पहले हुआ था सतारा, फिर हुआ था संभलपुर और फिर हुआ था झांसी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में भारतीय शासक में से कौन सा था जिसने विदेशों में आधुनिक पद्धति से दूतावास स्थापित किए? तो यह किए थे option number D, Tipu Sultan ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश भारतीय राज क्षेत्र का अंतिम प्रमुख विस्तार हुआ। तो तिहत्तर का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, डलहौजी के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर कीजिए। तो जो चौहत्तर का आपको आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी एक का तीन, बी का चार, तीन का एक, चार का दो। तो एक का तीन यानी सत्रह सौ पचहत्तर प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, बी का चार सत्रह सौ अस्सी द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध, सी का एक अठारह सौ चौबीस में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध और डी का सी का दो यानी कि प्रथम आंग्ल अफगान युद्ध और डी का वन अठारह सौ अड़तीस में प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठगों के दमन में निम्नलिखित में से कौन संबंध था? तो पचहत्तर का आंसर हो जाएगा option number B, colonel Sleeman. Next question है, सूची एक को सूची दो से मिलाने वाले हैं, तो छिहत्तर का आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक का एक, दो का दो, तीन का तीन, चार का चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह सौ सात ईस्वी में औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुहम्मद मुअज्जम किस नाम से मुगल राज सिंहासन पर बैठा? तो सतहत्तर का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बहादुर शाह प्रथम के नाम से। बहादुर शाह प्रथम की मृत्यु के बाद जहांदार शाह मुगल सिंहासन पर आसीन हुआ। वह किसकी सहायता से सम्राट बना? जुल्फिकार खां के सहायता से। किसकी सहायता से? जुल्फिकार। फर्रुख सेयर किसके सहयोग से मुगल बादशाह बना? तो उनासी का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, सैयद बंधु की सहायता से। सैयद बंधु दो भाई थे, उन्हीं की सहायता से फर्रुख सेयर ने सिंहासन पर बैठा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नृप निर्माता किंग मेकर के रूप में किन्हें जाना जाता है? तो अस्सी का जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, सैयद बंधु को ही। सैयद बंधु या राजाओं को यानी राजा बनने में मदद करते थे, यानी गद्दी पर बैठने में। सैयद बंधुओं ने मराठाओं के सहयोग से किस मुगल सम्राट को सत्तायुत सत्ताच्युत कर हत्या कर दी? तो ये इक्यासी का आंसर होगा option number B, Farrukh Siyar. Next question है, सैयद बंधु ने किससे किसको बादशाह बनाने का काम किया? तो बेरासी का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, एक दो तीन चार, फर्रुख सेयर, रफ़ी उर दर्जात, रफ़ी उर दौला और मोहम्मद साहब को। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज का अंतिम क्वेश्चन है, सैयद बंधुओं का पतन किसके समय में हुआ? तो तिरासी का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, मोहम्मद शाह। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट में हाँ जरूर लिखिएगा। आप लोग जितना प्यार दीजिएगा इस वीडियो को उतना जल्द हम वीडियो प्रोवाइड कराएंगे और उतना फास्ट में हम आपको जब ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यह वीडियो बिहार दरोगा एग्जाम को लेकर मेन फोकस किया गया है। तो आप लोग ज़रूर इस वीडियो को प्यार दीजिएगा और देखिएगा।
Thank you, आज के लिए इतना ही। बाय बाय, टेक केयर, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।